अब धान का और एक महत्वपूर्ण कीड़ा जो सारे किसान भाई जिसको मतलब जिसके बारे में जानते हैं, वो है धान का तनाबेधक कीट। और आप लोग जानते ही है कि इस तनाबेधक कीट का प्रकोप शुरू होता है नर्सरी से, यानी कि नर्सरी में ही इसका मादा अंडा दे देती है। उसके बाद से धान जब तक काट ना जाए तब तक इसका प्रकोप रहता है। तो इसका मतलब ये है कि फूल के अवस्था के बाद इसका प्रकोप रह रहा है। और ये कीट कैसे नुकसान पहुंचाता है ये भी आप लोगों को मालूम है, लेकिन मैं दिखाना चाहता हूँ। ये एक जो बालू दिख रहा है, ये बालू आपको दिख रहा होगा कि पूरा बालू चैफी है, मतलब इसमें एक भी ग्रेन सेट नहीं हुआ है। गंधीबग कीट के केस में हम लोग क्या देखें कि कुछ बीज खोखला था, कुछ बीज में मतलब अंदर चीज़ें था, लेकिन इसमें सारे पूरा पैनिकल चैफी हो गया। तो यही इसका सिम्टम है, इसको हम लोग बोलते हैं डेड हार्ट। इसको आसानी से हम लोग अगर धीरे धीरे खींचेंगे तो ये बाहर आ जाएंगे, ऐसे ये बाहर आ जाएंगे। और इसके निचली स्तर पे हम लोगों को कैटरपिलर दिखने को मिलेगा, इसका जो लार्वा है उसको दिखने को मिलेगा, अंदर इसका लार्वा होगा। तो इस कीट को नियंत्रण करने के लिए आप समझ ही रहे हैं कि हम लोगों को नर्सरी से ही हम लोगों को मैनेजमेंट करना पड़ेगा।